हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Akash ki Padhai। आज से हम शुरू करने वाले हैं मिसलेनियस के एग्जाम्पल्स। ये Permutation and Combination chapter का है, ठीक है। तो चलिए एग्जाम्पल नंबर 20 पढ़ते हैं। एग्जाम्पल नंबर 20 में क्या बोल रहा है, how many words with और without meaning each of 3 vowels and 2 consonants can be formed from the letters of the words involute. बोल रहा है कि कितने वर्ड हम बना सकते हैं जिसका मीनिंग भी हो या मीनिंग ना हो, मतलब कोई फर्क नहीं पड़ता, बस वर्ड होना चाहिए, ठीक है। जिसमें से क्या होना चाहिए, 3 वोवेल्स होना चाहिए और 2 कॉन्सोनेंट होना चाहिए, मतलब पांच वर्ड सॉरी पांच लेटर्स के हमें वर्ड्स बनाने हैं, ठीक है। 5 लेटर का वर्ड्स बनाना है, ठीक है। किससे बनाना है, इनवॉल्यूट। इनवॉल्यूट में जो जो लेटर्स है उनको यूज़ करके हमें बनाना है। तो सबसे पहले हम इसको लिखने का तरीका देखते हैं। सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, जो वर्ड उसको लिख लेंगे। जैसे क्या दिया हुआ है, given word is I N V O L U T E, involute दिया हुआ है। अब इसमें से हम कॉन्सोनेंट और वोवेल्स को छांटते हैं, ठीक है। तो आई वोवेल है एक, ओ वोवेल है, ए ई, ई भी वोवेल है, आई ओ यू, यू भी वोवेल है। टोटल 4 वोवेल्स यहाँ पर। तो क्या लिखेंगे, हम्म, पहले वर्ड्स लिख लेते हैं, sorry letters. Total number of letters, L A double T E R, total number of letters कितने हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 लेटर्स है, ठीक है। Number of vowels, V O W E L S, vowels कितने हो गए, वोवेल्स हमारे 4 हो गए, तो कॉन्सोनेंट भी कितने हो गए हमारे, 1 2 3 4, तो कॉन्सोनेंट भी 4 हो जाएंगे। नंबर ऑफ कॉन्सोनेंट्स 4 हो गए, ठीक है। लेकिन हमें वर्ड, वर्ड कितने लेटर्स के बनाने हैं, सिर्फ 5 लेटर्स के होने चाहिए, 3 वोवेल्स और 2 कॉन्सोनेंट होने चाहिए। बट ये दोनों को अगर हम जोड़ेंगे तो 8 होते हैं, तो मतलब हमें क्या करना है, 4 में से 3 वोवेल्स को हमें लेना है और कॉन्सोनेंट को 4 में से 2 लेना है। तो हम कैसे सेलेक्ट करेंगे, फोर सी थ्री ऐसे सेलेक्ट कर सकते हैं और इसको फोर सी टू सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो अब ये दोनों तो हमारा सिलेक्शन हो गया, तो ये हमारा क्या हो गया, कॉम्बिनेशन। लेकिन हमें क्या बनाना है, वर्ड्स बनाना है विथ और विदाउट मीनिंग। तो इसमें क्या हो जाता है हमारा Permutation यूज होता है। तो हम इन दोनों को करने के बाद फिर इसको Permutation से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो चलिए लिखते हैं, जैसे इसको हम स्टेटमेंट वाइज लिखते हैं, ठीक है। जैसे क्या लिखेंगे हम, 3 vowels can be selected, S E L E C T D, selected in four C three ways, ठीक है। हम थ्री, तीन वोवेल्स को कैसे सेलेक्ट कर सकते हैं, फोर सी थ्री वेज में, क्योंकि हमें 3 वोवेल्स ही चाहिए, उसके बाद 2 कॉन्सोनेंट्स चाहिए। तो क्या लिखेंगे, 2 कॉन्सोनेंट्स Can be selected, S C L E C T D, selected in, क्या लिखेंगे, फोर सी टू वेज, ठीक है। Five letters, L E double T E R S, letters can be arranged, A double R A N G, arranged in five P five ways, ठीक है। पांच लेटर्स का हमें वर्ड बनाना है तो हम अरेंज इससे ऐसे करेंगे। तो अब हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। Therefore total number of words formed, तो कितने वर्ड फॉर्म होंगे हमारे, तो सबसे पहले वॉल्स लिखते हैं। फोर सी थ्री वेज से हम वॉवेल्स को करेंगे इंटू, हमें पांच लेटर का चाहिए तो हम मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पर फोर सी टू इंटू, और जितने अरेंजमेंट होंगे फाइव पी फाइव। तो अब इसको सॉल्व करते हैं। मैं एक बार फिर से आपको रिपीट कर दूंगा कैसे मैं बना रहा हूँ, ठीक है। देखिए ये क्या हो जाएगा हमारा, फोर का फैक्टोरियल ऊपर हो जाएगा, ठीक है, नीचे क्या हो जाएगा थ्री का फैक्टोरियल, फोर माइनस थ्री, वन का फैक्टोरियल इंटू फोर का फैक्टोरियल, टू का फैक्टोरियल, फिर टू का फैक्टोरियल इंटू फाइव का फैक्टोरियल, और नीचे फाइव माइनस फाइव जीरो का फैक्टोरियल तो वन ही होता है। इसको सॉल्व करते हैं। फोर इंटू थ्री का फैक्टोरियल, थ्री का factorial into four into three into two का फैक्टोरियल, टू का factorial into two into one, तो टू फैक्टोरियल टू फैक्टोरियल कट जाएगा, सॉरी यहाँ पर इंटू है। फाइव का फैक्टोरियल तो हमें पता है फाइव का फैक्टोरियल कितना होता है, एक सौ बीस होता है, ठीक है। और ये हमारे टू टू जा फोर होगा, ये थ्री थ्री कट जाएगा। इसको सॉल्व करते हैं, four into two into three into one twenty, इसको सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा हमारा फोर हंड्रेड एट्टी, थ्री टू जा सिक्स, टू एट एट जीरो हो जाएगा हमारा, ठीक है। तो चलिए मैं एक बार फिर से इसको रिपीट कर देता हूँ। तो हमारा क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि हाउ मेनी वर्ड्स, कितने वर्ड्स हम बना सकते हैं विथ और विदाउट मीनिंग, जिसका मीनिंग हो और मीनिंग ना भी हो, ठीक है। ईच ऑफ थ्री वॉवेल्स, इस जिसमें क्या होना चाहिए, जितने भी वर्ड्स हम बनाएंगे, ठीक है, उसमें से तीन वोवेल और दो कॉन्सोनेंट होने चाहिए, मतलब तीन वोवेल और दो कॉन्सोनेंट रहेगा इसमें। जैसे कि ये वर्ड दिया हुआ है तो आपका, तो इसमें चार वोवेल और चार कॉन्सोनेंट है, बट हमें जो वर्ड बनाना है उसमें तीन वोवेल्स और दो कॉन्सोनेंट ही रहने चाहिए, ठीक है। Can be form from the letters, हमें किससे बनाना है, लेटर्स ऑफ द वर्ड, इस वर्ड के लेटर से हमें बनाना है। तो इस वर्ड के लेटर से सबसे पहले हम वोवेल्स को छांटेंगे, तो हमारे चार वोवेल्स हैं, क्या है, आई ओ यू ई, ठीक है, और कॉन्सोनेंट भी चार है, बट हमें कितने चाहिए, थ्री वोवेल्स ही चाहिए और दो कॉन्सोनेंट चाहिए। तो हम इसको इसमें कॉम्बिनेशन लगा देंगे, ठीक है। क्या कॉम्बिनेशन लगाएंगे कि थ्री वोवेल्स को हम कैसे सेलेक्ट कर सकते हैं, फोर सी थ्री वेज में, ठीक है।
फोर सी थ्री वेज से हम पहले सेलेक्ट करेंगे तीन वोवेल्स को, किसी भी तीन वोवेल्स को हम सेलेक्ट कर सकते हैं रैंडमली, ठीक है। उसके बाद दो कॉन्सोनेंट को हम सेलेक्ट कर सकते हैं फोर सी टू वेज में, फोर सी टू वेज में। ये आपका कॉम्बिनेशन को लिखने का तरीका है, कैसे हम सेलेक्ट करते हैं, आपने कॉम्बिनेशन में पढ़ा होगा, ठीक है। उसके बाद five letters can be arranged in five P five ways. उसके बाद इन दोनों को मिला के हमें पांच लेटर्स के वर्ड्स बनाने हैं, ठीक है। तो पांच लेटर के वर्ड्स बनाने हैं तो उसका अरेंजमेंट भी तो करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि आपको जो वर्ड बनाएंगे उसमें अरेंजमेंट मैटर करता है। जैसे मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, ठीक है, मैं आपको अरेंज, एग्जांपल देता हूँ यहीं पर। जैसे देखिए आपने, जैसे आपने लिखा भी ओ एल, ठीक है, तो यहाँ पर अरेंजमेंट में कॉम्बिनेशन में मैंने आपको बताया था कि कोई मैटर नहीं करता, चाहे भी पहले आए या ओ पहले आए, बट पर वर्ड आप बना रहे हो Permutation में मैटर करता है ओ भी एल। यहाँ पर देखिए ओ बाद में था बट इसमें ओ पहले आ गया, तो ये दोनों वर्ड अलग हो गए, ठीक है। भले इसका मत, मीनिंग कुछ ना हो लेकिन वर्ड तो अलग है ना, तो हमें इस अरेंजमेंट को भी अरेंज भी करना है इन वर्ड्स को। देखो तीन वोवेल्स और दो कॉन्सोनेंट है, इनको मिला के पांच लेटर्स के वर्ड बनेंगे, तो हमें उन्हें अरेंज भी तो करना पड़ेगा। तो अरेंज करने के लिए हम क्या करेंगे, उससे Permutation का यूज़ करेंगे। तो फाइव पी फाइव पांच लेटर्स हैं, ठीक है, तो पांच लेटर्स को हम इससे अरेंज करते हैं। मैंने आपको बताया था कैसे आप लिखते हो, ठीक है। उसके बाद कितने वर्ड फॉर्म होंगे, total number of word form, कितने वर्ड अब फॉर्म होंगे, तो हम वोवेल्स को सेलेक्ट करेंगे, फिर कॉन्सोनेंट को सेलेक्ट करेंगे। इन दोनों को सेलेक्ट करने के बाद क्या करेंगे, इनका अरेंजमेंट करेंगे। तो पहले इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि तीन दो पांच लेटर्स का हमें वर्ड बनाने हैं, तो मल्टीप्लाई किए क्योंकि दोनों का यूज़ होगा, इसका तीन और इसका दो यूज़ होगा, मैंने बताया था आपको एग्जाम्पल नंबर नाइनटीन में। उसके बाद मैंने Permutation से मल्टीप्लाई कर दिया इसको, ताकि इन दोनों वर्ड का अरेंजमेंट हो जाए, ठीक है। बस इसको सॉल्व करने के बाद कितने वर्ड, two thousand eight hundred eighty, यानी कि दो हज़ार आठ सौ अस्सी वर्ड्स बनाए जा सकते हैं, जिसमें तीन कॉन्सोनेंट और दो वोवेल्स आएंगे। तो अब आपको समझ में आ चुका होगा ये, ठीक है। थोड़ा आप टू इंटू स्पीड में देख सकते हो, ठीक है।